नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको Ration Card ki jankari देंगे। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि Ration Card कितने तरह के होते हैं? अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो में हम आपको यही जानकारी देंगे कि Ration Card भारत में कई तरह के होते हैं। अलग अलग Category के हिसाब से यहाँ पर अलग अलग Ration Card इशू किए जाते हैं। जैसे कि पहले नंबर पर आता है अंत्योदय अन्ना योजना कार्ड। ये Ration Card जो होता है वो अत्यंत गरीब लोगों को इशू किया जाता है, जिनमें मजदूरों, बुजुर्गों और बेरोजगारों को शामिल किया गया है, जिनकी महीने की इनकम ढाई सौ रुपये तक भी नहीं होती या ढाई सौ से कम होती है, उन लोगों को इस तरह का Ration Card इशू किया जाता है, जिसमें तीन रुपये प्रति किलो चावल के हिसाब से पैंतीस किलो तक का राशन उनको दिया जाता है। उसके साथ साथ अन्य सब्सिडी भी उनको दी जाती है। तो ऐसे लोगों को अंत्योदय अन्ना योजना कार्ड दिया जाता है जिनकी महीने की इनकम ढाई सौ रुपये भी नहीं है। दूसरे रंग का जो होता है नीले रंग का Ration Card होता है, और ये Ration Card गरीबी रेखा से जो नीचे जो लोग होते हैं उनको इशू किया जाता है, जो गरीबी रेखा से नीचे हैं। और ये Ration Card के जो रंग होते हैं वो नीले भी हो सकते हैं, हरे भी हो सकते हैं या पीले भी हो सकते हैं, यानी कि राज्यों के आधार पर इसमें Ration Card के रंग में भी परिवर्तन देखा जा सकता है। इस Ration Card के अंतर्गत क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्रों में चौंसठ सौ रुपये वार्षिक अगर जिनकी इनकम है उनको जारी किया जाता है, और शहरी क्षेत्रों में ग्यारह हज़ार आठ सौ पचास की एक लिमिट रखी गई है। इससे अगर आपकी इनकम कम है तो वहाँ पर आपको नीला Ration Card इशू किया जाता है। और अगर आपके पास एल पी जी सिलेंडर नहीं है, गैस सिलेंडर नहीं है, तो आपको अधिकतम सब्सिडी तो मिलती ही है, साथ ही साथ आपको मिट्टी का तेल भी दिया जाता है नीले Ration Card के अंतर्गत। तीसरा तरह का Ration Card होता है गुलाबी रंग का Ration Card, और गुलाबी रंग के Ration Card गरीबी रेखा से जो थोड़े ऊपर हैं और निम्न मध्यम वर्ग से जो नीचे लोग हैं उन लोगों के लिए इशू किया जाता है। और इस Ration Card में क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्र में चौंसठ सौ से ज़्यादा अगर वार्षिक अगर आपकी इनकम है तो उनको, और अगर शहरी क्षेत्रों में ग्यारह हज़ार आठ सौ पचास रुपये वार्षिक से अधिक आपकी इनकम है और आप निम्न मध्यम वर्ग से नीचे आते हैं तो आपको इस तरह का गुलाबी रंग का Ration Card इशू किया जाता है। इसमें अत्यधिक सब्सिडी भी आपको मिलती है और अनेक लाभ भी आपको मिलते हैं। चौथा Ration Card होता है सफ़ेद रंग का Ration Card, जो कि सभी लोग इसके बारे में जानते ही हैं। सफ़ेद रंग का Ration Card जो होता है वो मिडिल क्लास यानी कि मध्यम वर्ग के लोगों के लिए जारी किया जाता है। इस Ration Card में किसी तरह का लाभ नहीं मिलता, ना ही कोई सब्सिडी मिलती है राशन के अंदर। बस ये आपके पहचान प्रमाण के लिए और आवासीय प्रमाण के रूप में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह के हमारे भारत में कई ये कुछ Ration Card प्रचलित हैं जिसकी जानकारी मैंने आपको दी। तो आप देख सकते हैं कि आप किस श्रेणी के अंदर आते हैं और कौन सा Ration Card आपको इशू किया जाना चाहिए। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री भी होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा भी उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।